इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियो आज हम बात करेंगे उस विशय पर जिस विशय पर मैं समझता हूँ कि आपने कभी जरूर विचारत ना होता आज कल हम सब धूप में काम करते हैं धूप में निकलना होता है चाहे हमारे घर की महिलाए हो उनको भी घर का सौधा लेने के लिए धूप में जाना है चाहे हम सब हो भाई लड़ाई तो लड़नी है घर छोड़ के बाहर जाना है कारोबार पे जाना है काम पे जाना है लाक्स हो जाना है लेकिन धूप का कोई डिरेक्शन हो नहीं होना है और उस से फिर एक होना यह है कि आपके चेहरे पे सन्बन जरूर होना है जहाई जरूर आनी है तो हम आपको बताएगे जहाई को दूर करने का अचूख नुकसा वो नुकसा जो आपको महेंगी क्रीमों से बचाएगा महेंगी दवाओं से बचाएगा महेंगी सरजरी से बचाएगा आप लोग स्किन पील कर आते हैं महेंगी सर्जरी से बचाएगा और आपको बिना किसी कष्ट के जहाई को दूर कर देगा हमेशा हमारी कोशिश रही है साथी आप हमारे सारे वीडियो में देखते होंगे देखे क्या है कि रोजी रोटी है अगर हम डॉक्टर हैं एक डॉक्टर दवा देगा तो मैं कुछ पैसे की दवा जरूर देता हूँ लेकिन मैं जानता हूँ कि इतने पैसे में दवा ही नहीं मिलती और जो दवा हम लोग देते हैं वो वास्तव में आपको इतने पैसे में नहीं मिलेगी मेरी कोशिस ही है कि जादतर लोग उनको अच्छी से अच्छी और सस्ती से सस्ती दवा पहुंचे और वो भी एक अलग विश्य है मैं चाहता हूँ कि आपका कास्मेटिक पे जो महंगा पैसा खर्चो रहा है वहाँ भी बचे हम लोग दबा दे सकते हैं लेकिन आप लोग ब्यूटी पालर जरूर जाएगे और इस्पा जरूर जाएगे और एक ख्वाब को देखकर अपने ख्वाब को पूरा करने की कोशिस करेंगे जब आप कहीं है इसे जहां जाते हैं जहां यह सजाप्ती बनाप्ती समान मिलता है तो वहाँ पे बड़े फिल्मी हिरोईनों के पोस्टर लगे होते हैं बड़े खुबसूरत खुबसूरत पोस्टर होते हैं और आप अपने को उसी ख्वाब में खो जाते हैं वो ख्वाब जो सामने वाला आपको दिखा रहा है उसी ख्वाब में आप खो जाते हैं ये गलत नहीं है मैं भी किसी सोरूम जाता हूं तो सामने बड़े हीरो की छाट पेने लगा रहता है तो बन करता है यार ये तो बड़ा स्मार्ट है ये ठीच खरीन में तो सभाविक है लेकिन कहीं न कहीं हमको इस डॉक्मा से निकलना पड़ेगा इस माया जाल के बाहर आना पड़ेगा क्योंकि मेंगाई का दौर है अब जब हम ये वीडियो बना रहे है इस बार हिंदुस्तान में सूखा पढ़ रहा है मेंगाई बहुत तेज बढ़ने वाली है आने वाले वक्त में क्योंकि बारिश हुई ही नहीं है, बिलो नॉर्मल मौनसून है, तो सोचे महंगाई का अलम कहा होगा, और उस पर अब आप जब दो-दो-हजार की क्रीम लगाएंगे या डॉक्टर स्पा जाके पील कराएंगे, तो आपका मेहनत का पैसा कहा जा रहा होगा, तो मैं कुशिस करता हूँ हमेशा, मैं कुशिस करता रहूँगा, कि आपका मेहनत का पैसा आपके बच्छों की तालीद, परिवार और सोचल सिक्योटी पे खर्चो, ट्राकी देशी और विदेशी कास्मेटिक कंपनियों पे, या देशी और विदेशी उन सेंटर्स पे, जहा पर दस फोटों है लगाके जो है वहाँ अपने समान को बेचा जाता है मैं आपको कुछ नहीं बेच रहा हूं क्योंकि मैं आपको ऐसा नुक्सा बता रहा हूं जिसमें पांच रुपए में पांच रुपए में आपकी जो है वहाँ जाई जा सकती है और ये बहुत असाने सातियों चलते हैं बताते हैं आपको यहाँ जादूई नुक्सा आपको बहुत छोटा सा काम करना है आपको मसूर की डाल लेनी है मसूर की डाल हम सब के किचन में मौझूद रहती है बड़ी अच्छी बनती है दाल मकानी जो बना के खाते हैं हम लोग तो मसूर की डाल उसमें डालते हैं तो मसूर की डाल आप ले लीजिए एक बड़ा चमच दो बड़े चमच टेबिल स्पून उसको आप मिक्सर में डाल दीजे मिक्सर में डाल के उसको ग्राइंडर में डाल लीजे और ग्राइंडर में डाल के उसको ग्राइंड कर लीजे जब आप ग्राइंड कर लेंगे तो एक पेस्ट बन जाएगा वो पेस्ट बन जाएगा उसमें आप एक चम्मस शहेड डाल दीजे शहेड यानि हनी फिर आप उसको हलका सा मिला लीजे फिर उसको ग्राइडर में ना चलाईएगा क्योंकि हनी बड़ा नाजुक होता है शेहर बहुत नाजुक होता है उसको आप चम्मस से अच्छे से चला ले और उसको आप अपने चेहरे पे जित्ती भी आपके जाई ये पिग्मेंटेशन है या पूरे चेहरे पे आप उस मसूर की डाल का जो शेहर के साथ आपने बनाया है उसका पेस्ट लगा ले उसको आप 15-20 मिट लगा रहन दे और उसके बाद आप उसको साफ कर दे अगर आप ऐसा पंदा दिन तक लगातार करते हैं आप देखेंगे कि आपके चेहरे की जाई खतम हो गई मसूर की डाल चेहरे की जाई को दूर करने का सबसे कारगर क्रीम है और शहद आपकी स्किन को चमक देगा तो आपके चेहरे की जाई चली जाएगी आपके चेरे पे जो हाइपर पिग्मेंटेशन, क्लियर्मा या मलास्मा है वहाँ चला जाएगा और आपकी स्किन स्वस्त, खुबसूरा, साफ, इकैरी और एक जैसी हो जाएगी आप इस नुक्से को करिएगा साथियो और कमेंट पोर्सन में अपनी राय लिखकर हमको इसकी सफलता असफलता दोनों विस्यों पर उसनी जरूर डालिएगा हम यह समझेंगे कि आपने हमारे वीडियो को देखा आपका हमेशा हमारी मदद करने के लिए हमारे सारे वीडियो को शेयर करने के लिए हमारे चैनल को सब्स्वाइब करने के लिए और चैनल को शेयर करने के लिए अपने अपने साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर उबंग हन्दा होनलोपेथी क्लिनिक आपके इस प्यार विश्वास और साथ का हमेशा रिडी रहेगा और इसी दिन को उतारने में हमारा ये प्यास रहेगा कि आपको वो जमीनी चीजें देता रहूं जो पाँच हजार कमाने वाला आदमी भी कर ले और पचास लाख कमाने वाला व्यक्ती भी कर ले क्योंकि 5,000 वाला व्यक्ती हमारे लिए बहुत जरूरी है और उसी को जहन में रखके यहां प्रोग्राम बनता है और यहाँ हर बैक्ती के लिए अच्छा है क्योंकि एक तथ है यह एक फैक्ट है तो हम आपके सामने फैक्ट रख रहे हैं तो यह वास्तर में अच्छा है और आप इसको करिए और हमको पचाईए आपका बहुत बहुत दन्यवाद क majते लिए हैज आपके सार्शब्स के लिए आपके सार्शब्स अबार के पास्तर के लिए यह वास्तर में अच्छाज के चैसेます